Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। I hope आप लोग अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे और सुरक्षित होंगे। तो यहाँ पे मेरी लाडो उठ चुकी हैं और हमारी सुबह तो कब की हो चुकी है। ये देखो उठ गया, ये उठ गया, उठ गया। क्या टोटो? <laughs> सबको हेलो तो बोल दो।
Hello.
Hello, good morning.
Good morning.
अब इनकी शैतानी शुरू हो जाएगी और पूरे दिन शैतानी रहेगी। अब देखते हैं दोपहर में सोती हैं या नहीं सोती हैं। ये देखो, ये देखो शैतानी, ये देखो शैतानी। मम्मा का लाडू बेटा है, है ना? मम्मा का लाडू बेटा कौन है? चलो हेलो तो बोल दो सबको अच्छे से।
Hello.
है हैंडू नहीं दिख रहा है आपका, हैंड दिखाओ। हेलो। <laughs> अच्छा तनिषु, नोजी का है आपकी नोजी? ये नोजी है? ओ, और आइस का है? आइस? अच्छा ये आइस है। और बाप रे, तीत भी दिखा दो अपने तो, तीत दिखा दो। अच्छा ये तीत है। ओ, कितना प्यार करते हो मम्मा से।
God.
अच्छा तनु, तुम किसके बाबू हो?
Mama.
मम्मा के बाबू हो। अरे भाई, और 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 पापा के बाबू नहीं हो? अच्छा सुनो, चलो सबको बाय कर लो, थोड़ी देर बाद मिलते हैं।
Bye.
तो ठीक है, अब हम आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं। यहाँ मेरी लाडो की सुबह हो गई है, अब इनको हम थोड़ा सा दूध वगैरह पिला दें, मतलब इनका ब्रेकफास्ट करवा दें थोड़ा सा। मेरा लाडू बेटा है। चलो बाय, थोड़ी देर बाद मिलते हैं आप लोगों से। ये पे ही है, बिस्किट खा रही हैं।
Biscuit.
बिस्किट खा रहे हो? सबको भी खिला दो।
Nom nom nom.
नाम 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 नाम, अरे भाई नाम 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 करा रहे हो।
Mm.
ओके ठीक है। यहाँ पे अभी सुबह उठी हैं तो इन बिस्किट खा रही हैं और इनके लिए मैंने दूध बना के ले आके रख दिया है। पहले बिस्किट खा के तब ये दूध पियेंगी, क्योंकि आ, पहले ना बच्चों को कुछ खिला देना चाहिए, तो ये बिस्किट खा लेती हैं इजीली। तो ये अपना बिस्किट लेंगी और मैंने अपने लिए बनाई है चाय, क्योंकि सर्दी का टाइम है तो चाय तो बनती है और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे सर्दी है। अभी पहले से नॉर्मल हो गई, बट सर्दी तो सर्दी, बट ये सर्दी का मौसम भी अच्छा लगता है। मेरी लाडो आना चाहती हैं, ये देखो बिस्किट, क्यूटी पाई, बिस्किट खा लो आप, खा लो।
Biscuit.
अच्छा है? हाँ।
बिस्किट।
हाँ। यहाँ पे तनु का ब्रेकफास्ट तो हो गया और आज था सैटरडे और इनकी भी ऑफिस का ऑफ था तो आ, मैं इनके लिए मैगी बना रही थी ब्रेकफास्ट में। और लंच में हम बनाएंगे आज हरी मटर का निमोना। यूपी में तो निमोना ही बोलते हैं और बनाते भी हैं। आप लोग के यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे हम मैगी बना रहे हैं। मैगी के लिए मैंने प्याज हल्की सी भून ली, फिर उसमें मटर और टमाटर, नमक डाल दिया है और टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट हो जाने देंगे। मैगी बनानी तो सबको आती होगी, मुझे जहाँ तक पता है, बट अपना अपना बनाने का तरीका होता है। तो यहाँ पे हम मैगी ऐसे ही बनाते हैं। मटर और टमाटर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए थे और सर्दी का मौसम है तो मैंने लहसुन का भी यूज़ किया हुआ है। लहसुन अदरक भी डालेंगे दोनों, क्योंकि मैगी में बहुत ही टेस्टी लगता है। और मैंने मसाले भी इसी के साथ हल्का सा भून लिया है। भूनने के बाद तब मैंने इसमें पानी डाला। पानी हल्का सा गर्म हो गया तब मैंने इसमें मैगी ऐड कर दिया है। सब लोगों का अपना अपना तरीका होता है बनाने का। हम यहाँ पे मैगी ऐसे ही बनाते हैं और बहुत इजी और बहुत झटपट बन जाती है। जैसे बोलते हैं ना, दो मिनट में मैगी तैयार, तो बस <laughs> वही करते हैं। दो मिनट में तो कुछ नहीं तैयार होता, बट हाँ जल्दी हो जाता है। यहाँ पे मुझे ऐसे ही मैगी पसंद है, थोड़ी सी जो हल्की सी ग्रेवी वाली होती है, बट इनको सूखी वाली पसंद है, तो यहाँ पे मैंने इन लोगों के लिए निकाल दिया है और एक साइड में अपने लिए चाय रख दिया है। तो चलिए पूछते हैं कैसा बना है। तो यहाँ पे सब खाने में बिज़ी थे और सब लोग बोल रहे थे कि बहुत टेस्टी और बहुत ही यमी बनी हुई है। सबसे ज़्यादा मेरी लाडो को पसंद आ रही थी, क्योंकि सर्दी का मौसम है और सर्दियों में ना मटर वगैरह पड़ी है तो बहुत ही टेस्टी लगती है। और यार बहुत सर्दी थी, धूप बिल्कुल नहीं निकली हुई थी, इसलिए देखिए सब लोग बिल्कुल ऊपर से नीचे तक <laughs> पहन के रखा हुआ है, कैप वगैरह भी लगा के रखा है। बट सर्दी का मौसम है तो सर्दी तो लगेगी ही। और सब लोग यहाँ पे मैगी इंजॉय कर रहे हैं, तो आप लोग भी आ जाओ यहाँ पे मैगी इंजॉय करते हैं। तो हम हम भी इन लोगों के साथ मैगी और चाय अपनी इंजॉय करते हैं। और चलिए आगे लंच की तैयारी करते हैं। लंच में आज हम बनाने वाले हैं निमोना। <laughs> तो यहाँ पे मैंने जो हरी मटर आती है उसको छील के ले लिया है थोड़ा सा, और निमोना हरी धनिया हरी लहसुन में ही बनता है, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। बट हरी लहसुन नहीं था हमारे पास, तो यहाँ पे मैंने सूखा लहसुन और दो हरी मिर्ची और हरी धनिया ले लिया है, क्योंकि सब कुछ हरा हरा रहता है तो बहुत अच्छा लगता है। और इसको ग्राइंडर जार में डाल के इसको पीस लेंगे, बिल्कुल चटनी की तरह नहीं पीसना है, हाँ थोड़ा सा दरदरा सा ही पीसना है। यहाँ पे ये हम लोहे की कढ़ाई में बना रहे हैं, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में निमोना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल पहले गर्म हो गया तो इसमें मैंने डाली है दो बड़ी, इसको बड़ी बोलते हैं यूपी में, कोहरौड़ी बोलते हैं, जो भी आप लोग बोलते हो। हम दो लोग हैं, हम मियाँ बीवी, तो मैंने दो यूज़ किया है। और कोहरौड़ी इसमें बहुत टेस्टी लगती है। तो आप लोग भी ट्राई करिए। और उसको पहले मैंने भून के निकाल लिया, फिर उसी तेल में मैंने निमोना निमोना को अच्छे से भूनना है। ये जो हरी मटर है पीस के रखा हुआ था, इसको अच्छे से भूनना है, क्योंकि जितना आप निमोना भूनोगे उतना ही टेस्टी लगता है। निमोना अच्छे से भुन गया है तो इसमें अब हम एक कटी हुई आलू डालेंगे। अब इसी निमोना के साथ में ही आलू को भी अच्छे से भूनते हैं। कुछ लोग आलू को पहले ही भून के निकाल लेते हैं, जैसे कोहरौड़ी को भून के निकाला है, वैसे ही आलू को भी निकालने के बाद ही निमोना भूनते हैं। बट हम ऐसे ही बनाते हैं, आप लोग भी ट्राई करिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि कैसे बन, आप लोग बनाते हो। यहाँ पे निमोना और आलू अच्छे से भुन गए थे तो मैंने जो हरी धनिया और लहसुन, हरी मिर्ची और एक साथ में टमाटर भी मैंने पीसा हुआ था, उसको भी डाल के अच्छे से भून देंगे और भूनने के बाद ही इसमें सूखा मसाला ऐड कर देंगे, जैसे कि नमक, हल्दी और किचन किंग मसाला मैंने डाला हुआ है। आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो कोई बात नहीं है। इसमें भी ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। ये देखिए, यहाँ पे ये बिल्कुल अच्छे से भुन गया है और इसको जितना आप भुनेंगे, धीमी आंच पे ही इसको भूनना रहता है, तेज़ आंच पे नहीं नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। वो इतना ही टेस्टी इसका कलर देखिए बिल्कुल अच्छा सा कलर हो गया है और हल्दी डालने पे इसका ग्रीन कलर बिल्कुल मेंटेन रहता है, बिल्कुल अच्छा रहता है। ये देखिए, अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी ना तो बहुत ज़्यादा होना चाहिए, ना बहुत कम, बहुत पतला भी निमोना अच्छा नहीं लगता है और बहुत गाढ़ा भी, मीडियम में रहे तो अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ पे ऐसे ही बनाया और मेरे हबी को ये बहुत पसंद है। हल्का सा उबाल आने लगे तो इसमें कोहरौड़ी डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था।
ये देखिए यहाँ पे उबाल आने लगा निमोना में। मैंने धीमी फ्लेम पे इसको छोड़ दिया, पाँच छः मिनट तक अच्छे से बॉईल किया है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसका कॉम्बिनेशन है चावल, बाकी आप खा सकते हो रोटी के साथ भी, बट ये चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे निमोना हमारा बन के रेडी है। अब इसको हम कर लेते हैं सर्व। तो अगर आपको ये रेसिपी और ये मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए। और नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.